RBSE HINDI GYAN आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता है। आज हम कक्षा आठ के अंतर्गत लाख की चूड़ियाँ के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। प्रश्न एक, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा ना कहकर बदलू काका क्यों कहता था? बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से इसलिए जाता था क्योंकि गांव में उसका मन बड़ी आसानी से लग जाता था और गांव के बदलू मनिहार उसे लाख की रंग बिरंगी मनमोहक गोलियां बनाकर देते थे तथा लेखक का आदर सत्कार करते हुए स्वादिष्ट आम और मलाई भी खिलाया करते थे। गांव के सभी बच्चे बदलू को मामा ना कहकर काका कहते थे, इस कारण लेखक भी उन्हें बदलू काका कहकर संबोधित करता था। प्रश्न दो, वस्तु विनिमय क्या है? विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है? आवश्यकता के अनुसार वस्तुओं का आदान प्रदान करना वस्तु विनिमय कहलाता है। वस्तु विनिमय की पद्धति हमारे देश में प्राचीन काल से प्रचलित है। वर्तमान में वस्तु विनिमय का स्वरूप बदल गया है। इसका रूप आज धन का उपयोग करते हुए वस्तुओं को संग्रहित करने ने ले लिया है। प्रश्न तीन, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं? इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है? इस पंक्ति के माध्यम से लेखक यह कहना चाहता है कि मशीनी युग के कारण कुटीर उद्योग धंधे समाप्त हो गए हैं। जिन कुटीर उद्योग धंधों द्वारा सामान्य जन अपनी आजीविका चलाते थे, उनका स्थान अब मशीनों ने ले लिया है, जिसके कारण ऐसे कामगारों का जीवन दूभर हो गया है। उनके हाथों में गुण होने के उपरांत भी वे अगुणी बनकर रह गए हैं। प्रश्न चार, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी ना रह सकी? बदलू लाख की चूड़ियां बनाने वाला एक कुशल मनिहार था। उसकी चूड़ियां केवल उसी गांव में नहीं अपितु आसपास के गांवों में भी अपनी पैठ बना चुकी थी। समय बीतने के साथ साथ इन लाख की चूड़ियों का स्थान अब मशीनी चूड़ियों ने ले लिया था, जिसके कारण बदलू का काम धीरे धीरे बंद हो गया। अब वह महिलाओं के हाथों में कांच की चूड़ियां देखकर विवश होकर रह गया। बदलू के मन की यह व्यथा लेखक से छिपी ना रह सकी। प्रश्न पाँच, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया?
मशीनी युग के आगमन से बदलू के जीवन में अनेक परिवर्तन आए। मशीनों से चूड़ियाँ निर्मित होने के कारण अब गांव की महिलाएं बदलू की लाख की चूड़ियों को छोड़कर कांच की चूड़ियाँ पहनने लगी। इस कारण अब वह लाचार और अशक्त होकर रह गया। कहानी से आगे प्रश्न एक, लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीज़ें बनती हैं, ज्ञात कीजिए। लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत में कर्नाटक, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में प्रमुख रूप से होता है। लाख की चूड़ियों के अतिरिक्त खिलौने व मूर्तियाँ भी बनाई जाती हैं।